टेंथ के प्यारे विद्यार्थी ध्यान दे, आज के इस वीडियो हम रामवृक्ष बेनीपुरी जी का जो जीवन परिचय है, रचना, भाषा शैली, क्लियर, ये सभी साहित्य में स्थान ये जानने वाले हैं। तो वीडियो में आप लास्ट तक बने रहेगा। मैंने प्रिंटेड नोट्स लिख लिए हैं, बस आपको अच्छे से समझना है। मैं आपको इस तरह से समझाऊंगा कि आपको रामवृक्ष बेनीपुरी जी का जो जीवन परिचय यहीं पर याद हो जाएगा। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, देखिएगा। रामवृक्ष बेनीपुरी जी का जन्म सन 1902 में हुआ। सबसे पहले आपसे कोई सा पूछे, जैसे स्वयं प्रकाश जी का पूछ ले, रामवृक्ष बेनीपुरी का पूछ ले, क्लियर है, या सुमित्रा नंदन पंत, महादेवी वर्मा, हजारी प्रसाद द्विवेदी, कौन सा पूछे तो पहले तो उनका जन्म याद रख लेना है, क्लियर, उनका बचपन का नाम याद रख लेना, उनने कहाँ पर शिक्षा प्रदान की वो याद रख लेना, क्लियर है, और उनकी मृत्यु कब हुई, यही जीवन परिचय में लिखा जाता है। देखिएगा, रामवृक्ष बेनीपुरी जी का जन्म सन 1902 में ईस्वी में बिहार के मुजफ्फर जिले के बेनीपुरी ग्राम में एक साधारण किसान परिवार में हुआ था। क्लियर है, क्या है कि रामवृक्ष बेनीपुरी का जो जन्म था 1902 ईस्वी में हुआ और कहाँ पर हुआ, बिहार के मुजफ्फर जिले के एक छोटे से गांव बेनीपुरी ग्राम में एक साधारण किसान परिवार के घर में इनका जन्म हुआ था। मैंने क्या कहा था, इनका सन याद रख लेना कौन से गांव में हुआ, और इनका गांव भी है क्या, बेनीपुरी ग्राम में एक साधारण किसान परिवार में हुआ था। बचपन में ही इनके पिता माता पिता का देहांत हो गया, मतलब बचपन से ही इनके जो माता पिता है उनका देहांत हो गया था, मतलब ये छोटे थे जब इनके माता पिता का देहांत हो गया तो मतलब शांत हो गए थे। क्लियर है। बाद में हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग से विशारदा की परीक्षा उत्तीर्ण की। क्लियर है, इन्होंने एक परीक्षा उत्तीर्ण की। क्लियर है, हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग से विशारदा की परीक्षा उत्तीर्ण की और सन 1968 में इनका निधन हो गया। क्लियर है, मतलब ये भी 1968 में मर गया। 1902 में इनका जन्म हुआ था, बहुत ही कम जी है। क्लियर है, पर क्या है, छोटी सिंपल से इनका जीवन परिचय था। क्या है, रामवृक्ष बेनीपुरी का जन्म 1902 ईस्वी में बिहार के कहाँ हुआ था, मुजफ्फरपुर जिले के बेनीपुरी ग्राम में एक साधारण परिवार, किसान परिवार में इनका जन्म हुआ था। बचपन में ही इनके माता पिता का देहांत हो गया। उसके बाद इन्होंने हिंदी साहित्य में क्या किया, सम्मेलन प्रयाग से विशारदा की परीक्षा उत्तीर्ण की और सन 1968 में इनका देहांत हो गया या निधन हो गया। क्लियर है, जो रामवृक्ष बेनीपुरी जी की रचना है, पतितों के देश में, माटी की मूर्तें और लाल तारा। क्लियर है, क्या आ गई है, पतितों के देश में, माटी की मूर्तें और लाल तारा आदि, मतलब दो लिखनी है, मैंने तीन बता दी, याद रह जाएगी। क्लियर है, आगे क्या है, भाषा। इनकी भाषा क्या है, तो इनकी भाषा व्यवहारिक है, मतलब इनका भाषा में जो व्यवहार है वो दिखाई देता है। सरलता है, मतलब बहुत ही सरल भाषा है, सुबोध है और सजीविता है। क्लियर है, हर एक को मैं आपको यही लिखना है, इनकी भाषा व्यवहारिक है, सरलता है, सुबोध है, साजीविता पाई जाती है और मुहावरों और कहावतों का इनकी भाषा में सुंदरता आ गई। मतलब मुहावरों और कहावतों से क्या हुआ, इनकी जो भाषा उनमें क्या हो गई, सुंदरता आ गई। क्लियर है। जीवन परिचय, रचना, भाषा शैली हो चुकी है। क्या है शैली भाषा में, इनकी भाषा क्या है, व्यवहारिक, सरलता, सुबोध और सजीवता पाई जाती है और मुहावरों और कहावतों से इनकी भाषा में क्या आ गई है, सुंदरता आ गई है। क्लियर है। तीसरा है शैली। क्लियर है। तो शैली इनकी चार से तीन शैली आपको इसमें लिखना है। तो पहली है वर्णात्मक शैली। अब देखो हेडिंग में आपको समझ जाना, वर्णात्मक मतलब वर्णन किया होगा। क्लियर है। तो इन्होंने किसी वस्तु अथवा घटना का वर्णन करते समय इस शैली का प्रयोग किया। मैंने कहा ना, वर्ण मतलब वर्ण, वर्णात्मक मतलब वर्ण, वर्णन करना। तो इन्होंने किसी वस्तु, किसी भी वस्तु का या घटना या किसी दृश्य का वर्णन किया हो तो वर्णात्मक शैली आ गई। क्लियर है। दूसरी शैली क्या है, भावनात्मक। क्लियर, इस पेज पर आपको मिल जाएगा यहाँ। क्लियर है। दूसरी है भावनात्मक शैली। अब भावनात्मक में भी आपको हेडिंग में क्या है, भावनात्मक मतलब भाव प्रकट किए हुए, तो यहाँ शैली इनकी प्रधान शैली, इसमें भावों की प्रधानता है, ऐसा भी लिख सकते हो। क्लियर है, कोई गलत नहीं होगा। तीसरा है प्रतीकात्मक शैली। तो बेनीपुरी के निधनों में जो निबंध थे, निबंधों में इस शैली का अधिक प्रयोग हुआ, मतलब सबसे ज्यादा अधिक इन्होंने प्रयोग किया है जो आपकी प्रतीकात्मक शैली का इन्होंने सबसे अधिक उपयोग किया हुआ है। किन्होंने, रामवृक्ष बेनीपुरी ने। चौथा है आलोचनात्मक शैली, मतलब आलोचना कर रहे हैं, तो बेनीपुरी ने समीक्षा के समय आलोचनात्मक शैली का प्रयोग किया है। कब किया था, समीक्षा के समय। क्लियर है, किस समय, समीक्षा के समय। एक ही शब्द याद रखना कि रामवृक्ष बेनीपुरी ने समीक्षा के समय क्या किया था, आलोचनात्मक शैली का प्रयोग किया था। और लास्ट आपका क्या रहेगा, साहित्य में स्थान। तो भाषा शैली पर रामवृक्ष बेनीपुरी का साधारण अधिकार था। क्लियर है। आप इसे भी कह सकते, ऐसा भी कह सकते थे राम रामवृक्ष बेनीपुरी का हिंदी साहित्य में एक विशिष्ट स्थान है, ये भी आप लिख सकते हो, कोई गलत नहीं होगा। क्लियर है। तो बड़ी ही आसानी और बड़ी ही सिंपल तरीके से मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। अच्छे से यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। इनका जीवन परिचय है कि रामवृक्ष बेनीपुरी का जन्म सन 1902 ईस्वी में बिहार के मुजफ्फरपुर जिले के एक बेनीपुरी ग्राम में एक साधारण किसान परिवार में हुआ था। बचपन में ही इनके माता पिता का देहांत हो गया था। बाद में इन्होंने कहा क्या किया, सम्मेलन प्रयाग से विशारदा की परीक्षा उत्तीर्ण की और उन्नीस सौ बासठ में इनका निधन हो गया। क्लियर। रचना पतितों के देश में, माटी की मूर्ति और लाल तारा। भाषा क्या है इनकी भाषा व्यवहारिक, सजीता, सरल, सुबोध है। मुहावरों और कहावतों से इनकी भाषा में सुंदरता आ गई। शैली वर्णात्मक, इन्होंने किसी वस्तु या घटना का वर्णन करते समय इस शैली का प्रयोग किया। क्लियर है। अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, है ना। बड़ी सिंपल और आसानी तरीके से मैंने आपको यहाँ पर बताई थी भावनात्मक शैली।
प्रतिनात्मक शैली का इन्होंने सबसे अधिक उपयोग अपने मुहावरों और कहा, कहावतों और निबंधों में किया है। आलोचनात्मक शैली और साहित्य में स्थान, इनका विशिष्ट साहित्य में विशिष्ट स्थान है। क्लियर है? अगर बात समझ में मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए। मिलते हैं इसके नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही। वंदे मातरम।